नमस्कार दोस्तो और सिखे चैनल में आपका स्वागत है आज मैं एक सिंगल करण का एक बहुत ही खुपसुर डिजाइन लाएं हूँ जिसे आप किसी भी लेडिस प्रोजेक्ट में अपलाई करेंगे ये बहुत ही अच्छा लएगा आप इसे शॉल में, स्टॉल में या श्रग में डालेंगे ये बहुत ही अच्छा लएगा जैकेट, कोटी या काडिगन में भी डालें ये लाजवाब लगेगा इसे बनाने के लिए हमें तीन के मल्टिपल फंदे चाहिए ये तीन-तीन फंदे गिने, तो लास्ट में एक भी फंदा बचना नहीं चाहिए तो मैंने बारा फंदे डाल दिया है डिजाइन बताने से पहले आप से अन्रोध है कि यदि आप मेरे चैनल पे पहली बारा हैं तो कृपिया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रस कर ले ताकि आने वाले वीडियो का नाटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले धेर सारे डिजाइन देखने के लिए आप मेरे पुराने वीडियो देख सकते हैं तो चलिए फ्रांस हम डिजाइन बनाते हैं तो मैंने सलाई पे बारा फंदे डाले हैं तो बार्डर बनाने के बाद पहली लाइन में हम सब्सक्राइब को सीधा बनेंगे हम बार्डर के बाद जस्ट डिजाइन नहीं डालेंगे बलकि पहली लाइन में हम सभी फंदे सीधे बुन लेंगे और रॉंग साइट से सभी फंदे उल्टे बुन लेंगे ये डिजाइन तीन ही फंदे का डिजाइन है और इन ही तीन फंदों को हमें पूरी लाइन में दूराना है डिजाइन बेहत खुबसुरत है और बहुत ही आसान तो हमने बॉर्डर के बाद दो लाइन प्लेन बुन लिया आगे से सीधा और पीछे से उल्टा अब तीसरी लाइन से हम डिजाइन डालना शुरू करेंगे तो दो फंदो को हम एक साथ लेंगे और एक साथ लेते हुए दोनों को उल्टा बुनेंगे यहाँ पे हमने दो काये किया एक फंदा हमारा घट गया अब नेक्स्ट फंदा हमें सीधा बुनना है तो हमारा धागा हमारी तरफ है और अगले फंदे को हम सीधा बुनेंगे तो ऐसे उपर से लेके जाएंगे अब देखिए यह हमारा जाली पड़ गया और इसे हमने सीधा बुन लिया तो यह तीन फंदे हैं और इन्ही तीन फंदो को हमें पूरी सलाए में दोराना है अब हम उनको अपनी तरफ कर लेंगे दो फंदो को एक साथ लेंगे दो फंदो को एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए दो का एक कर लेंगे अब देखिए उन हमारा हमारी तरफ ही है नेक्स्ट फंदे को हमें सीधा बुनना है तो ऐसे उपर की तरफ से हम ले जाएंगे और अगले फंदे को हम सीधा बुन लिए तो देखिए ये हमने दो का एक किया उल्टा बुना ये जाली पड़ गई और ये हमने सीधा बुना तो ये तीन फंदे हो गए यहाँ दो का एक किया एक फंदा घट गया था जाले देने से एक फंदा बैलेंस हो गया हमारे तीन के तीन फंदे वापस मिल गए अब फिर इन ही तीन फंदो को हमें दोराना है इसलिए उनको हम अपनी तरफ करेंगे दो फंदो को एक साथ लेंगे अब हम उनको अपनी तरफ करेंगे अब पर इन यह तीन फंदोगों को हमें दूर आना है तो उन अपनी और करेंगे दो फंदोगों को एक साथ लेंगे अल्टा बुनते हुए दो का एक कर लेंगे अब देखिए लास्ट में एक फंदा बचा है उन हमारी तरफ रहेगा और इसे हम जाली देते हुए सीधा बुन कर ली, अब हम आ जाते हैं रॉंग साइड में, तो देखे ये फंदा हमने उल्टा बुना है, सामने से हमने सीधा बुना था, पीछे से ये उल्टा हो जा रहा है, तो उल्टा वाला फंदा और जाली, दोनों को हम एक साथ लेंगे, और उल्टा बुनते हुए दो का एक कर लेंगे अब उन हमारा हमारी तरफ ही है नेक्स्ट फंदा देखिए ये सीधा है तो इसे हम जाले देते हुए सीधा बुननेगे तो देखिए तीन का वापस तीन फंदे हो गए अब उन अपनी और करेंगे ये उल्टा फंदा है इसे और जाले दोनों को हम एक साथ लेंगे और एक साथ लेके उल्टा बुननेगे यहाँ पे हमने दो का एक कर लिया उन हमारा हमारी तरफ है अगले फंदे को हमें सीधा बुनना है उन हमारा हमारी तरफ है यानि जाली देते हुए सीधा फिर उन अपनी और अगला फंदा उल्टा है और जाली इन दो को हम एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए दो का एक कर लेंगे नेक्स्ट फंदा देखिए सीधा है इसे हमें सीधा बुनना है उन हमारा हमारी तरफ है यानि कि जाली देते हुए इसे हम सीधा बुनेंगे फिर उन अपनी तरफ उल्टा फंदा और जाली वाला दो फंदा हम एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए दो का एक करेंगे आप देखें लास्ट फंदा ये सीधा है तो इसे हम जाली देते हुए सीधा बनेगे फिर से देख लिजे पहला फंदा देखिए उल्टा है तो इसे और जाली वाले फंदे को दोनों को एक साथ लेंगे उल्टा बुनते हुए दो का एक करेंगे नेक्स्ट फंदा सीधा है तो इसे हम जाली देते हुए सीधा बने तीन ही फंदे का और एक ही लाइन का ये डिजाइन है इनी तीन फंदो को हमें आगे से भी और पीछे से भी दोनों साइट से हमें इनी तीन फंदों को दोराना है और ये खुबसूरत सा पैटर्न बनता चला जाएगा तो देखिए फ्रंट इनी तीन फंदों को हमने सामने से भी और पीछे से भी इनी तीन फंदों को दोराया है और ये खुबसुरत सा पैटर्न बनता चला गया है देखिए, ये हमारा back side है और ये हमारा देखिए, ये हमारा front side है दोनों तरफ से ये एक ही जैसा दिखता है दोनों तरफ से एक ही जैसी बुनाई हुई है तो, देखिए friends दीजाइन बेहत खुबसूरत है आप इसे किसी भी लेडीज प्रोजेक्ट में डालेंगे ये बहुत ही शांदार दिखाए देगा तो फ्रेंट्स डिजाइन आपके सामने है आशा है आपको पसंद आया हो यदि आपको डिजाइन अच्छा लगा हो तो इसे आप लाइक कीजे अपने फ्रेंट्स और फैमली में शेयर कीजे थैंक्स फार वाचिंग